श्री राधे राधे। भक्तों, भगवान अपने भक्तों की सेवा करके प्रसन्न होते हैं। भक्त भी भगवान की सेवा करके प्रसन्न होता है, लेकिन भगवान भी उसी तरह से अपने भक्तों की सेवा करके प्रसन्न होते। बस वो ये देखते हैं कि ये भक्त पूर्ण रूप से मेरे आश्रित है या नहीं है। जब भगवत आश्रय मजबूत होता है हृदय में, तब लीलाधारी लीला करना शुरू कर देते हैं। कल आप श्रवण कर रहे थे श्री स्वामी Rasik Madhuri Sharan Ji महाराज की चरितावली, जिसमें प्रभु की कृपा से मैंने सुनाया था आपको कि प्रभु दो टिकट लेकर के आए अनजान व्यक्ति बन करके, फिर आगे के स्टेशन पर उनको ला करके फल मिठाई ये सब भी खाने को दिए। बोले मैं बरसाना में रहता हूँ, मंदिर का टहलुआ हूँ, छलिया नाम है मेरा। जिन लोगों का सुपरिचित बताया था बरसाना में, उन लोगों ने कहा हमें तो पता भी नहीं छलिया नाम का कौन है। तब रहस्य खुला कि वो स्वयं ठाकुर जी थे। महाराज सरस माधुरी शरण जी के सुपुत्र और सुशिष्य दोनों ही थे रसिक माधुरी जी। यद्यपि शुक संप्रदाय के आचार्य थे, पर आचार्य पद का उनके स्वाभाविक दैन्य का मेल नहीं खाता था। आचार्य क्या वे स्वेच्छा से बने थे? आचार्य उन्हें परिस्थितियों ने बरबस बना दिया था। आचार्य पद से जुड़ी हुई बहुत सी बातों को जो उनके दैन्य के प्रतिकूल होती और उन्हें विशेष रूप से सम्मानित या पूजित कर किए जाने को बाध्य करती, उन्हें स्वीकृत नहीं होती थी। उदाहरण के रूप से शुक संप्रदाय में आचार्यों की जन्मतिथि मनाई जाती है। उनकी भी जन्मतिथि मनाने के लिए भक्त उत्कंठित हुए। उनसे जन्मतिथि के बारे में पूछा तो उन्होंने कह दिया मुझे मालूम नहीं। बहुत प्रयत्न करने पर भी उन्होंने जन्मतिथि किसी को नहीं बताई। तब प्रोफेसर गोविंद प्रसाद जी को एक युक्ति सूझी। वे जानते थे कि उनकी जन्मपत्री उनके पास है। उन्होंने सोचा कि उसे किसी प्रकार निकलवाना चाहिए। एक बार जब आचार्य गद्दी पर उनके उत्तराधिकारी का चयन करने की बात चल रही थी, तो उन्होंने उनसे कहा, उत्तराधिकारी के लिए जो लड़के ध्यान में हैं उन सब की जन्मपत्री आपकी जन्मपत्री से मिलाकर देख लेनी चाहिए। जिसकी जन्मपत्री ठीक मिले उसी को उत्तराधिकारी घोषित करना चाहिए। Rasik Madhuri Sharan Ji को समझ में बात आ गई। उन्होंने सहज भाव से अपनी जन्मपत्री निकाल कर दे दी। आने पर उनका जन्मोत्सव मनाने की तैयारी होने लगी।
उन्हें पता चला तो उन्होंने कहा, मैं अपना जन्मोत्सव नहीं मनाने दूंगा, उत्सव आचार्यों का मनाना चाहिए, मेरे उत्सव का क्या मतलब। देखो भक्तों, कितने महान पुरुष थे। आज तो हम लोग अपना जन्मोत्सव कितनी धूमधाम से मनाते हैं, और वो कह रहे थे नहीं मेरा नहीं मनाओ, आचार्यों का मनाना चाहिए। हम तो हम आचार्य थोड़े हैं। यद्यपि आचार्य थे लेकिन अपने को मानते नहीं थे कि मैं आचार्य हूँ। तब प्रोफेसर साहब को एक और युक्ति सूझी। Rasik Madhuri Sharan Ji की जन्मतिथि पौष मास की प्रतिपदा थी। उसके एक दिन पूर्व अग्रहण पूर्णिमा को सरस माधुरी जी की परम धाम गमन तिथि थी। तो उन्होंने कहा, आप अपने गुरुदेव की धाम गमन तिथि तो मनाने देंगे? इसका समर्थन उन्हें करना पड़ा। गोविंद प्रसाद जी ने सरस माधुरी जी के धाम गमन के उपलक्ष्य में सात दिन का अखंड कीर्तन रखा, जिसकी समाप्ति अग्रहण शुक्ला पूर्णिमा को हुई। दूसरे दिन अर्थात Rasik Madhuri Sharan Ji की जन्मतिथि के दिन संत सेवा का आयोजन किया। इस प्रकार अंततः उनकी जन्मतिथि मना ली गई। युक्ति से महाराज भक्तों ने मनाया। आप क्या करते, वो तो गुरुदेव की तिथि तो मनानी ही पड़ेगी, इसलिए वो कुछ बोल नहीं सके। श्री Rasik Madhuri Sharan Ji पद रचना भी बहुत सुंदर करते थे भक्तों। उन्होंने बहुत से पदों की रचना की। एक बार किसी ने कहा, महाराज आपके पद तो सरस माधुरी जी के पदों से भी अधिक अच्छे हैं। कभी अपनी कविता की प्रशंसा सुन करके बहुत सुखी होते हैं और किसी प्रकार से इतना नहीं होते, पर Rasik Madhuri Sharan Ji को बात अच्छी नहीं लगी। उनके पदों को लोग गुरुदेव के पदों से भी अच्छा बताएं, उनके पदों का गुरुदेव के पदों की जगह गान करें और उनके द्वारा एक बड़े कवि के रूप में उनकी प्रसिद्धि हो, वे नहीं बर्दाश्त कर सकते थे। महाराज इतने निरभिमानी थे वो। उसी समय उन्होंने सब पद एकत्र किए और वृंदावन में ला करके जमुना में विसर्जन कर दिया, अपने दैन्य की रक्षा करने के लिए। इतना बड़ा त्याग करने में भी संकोच नहीं हुआ उनको। उनके कुछ ही पद प्राप्त हुए लोगों को, क्योंकि सब जमुना में डाल दिया उन्होंने। उन लोग वही थोड़े से रह गए जो दूसरे लोगों ने नकल जिसकी कर रखी थी अपने पास, तो वही बच्चे नहीं तो सब जमुना में डाल दिया उन्होंने। भक्तों, एक रसिक माधुरी जी की रचना है, भूर भाग्य में अपन लखायो, श्री सुख सखी कृपा करुणा से चरणदास कुल शरणु पायो। बहुत जन्म सो होती लालसा, टहल महल मन मोर लुभायो। आरत जान टेर श्रवणनि सुनि, सरस माधुरी मेल मिलायो। तिन बहुत हित मान जान निज, रास रहस्य दंपति सरसायो। दय संबंध नाम सेवा सुख सुख परिकर सानंद बसायो। मिलो मोहि परिवार आपनो, हियो हुलसित तन पुलक जनायो। अब मैं भई सनाथ सकल विधि, दाव भलो उत्तम बन आयो। सरस बिहारी प्रीतम प्यारी, पूरन कियो मोर मन भायो। रसिक माधुरी रस निधि सिंचित, सरस माधुरी रस ही छायो। महाराज थोड़े से ऐसे पद लोगों के पास बचे थे और सब जमुना जी में उन्होंने विसर्जन कर दिया। और अपने पदों को विसर्जन करने के साथ ही Rasik Madhuri Sharan Ji ने सरस माधुरी शरण जी के सभी पदों का संग्रह करके उन्हें सुचारू रूप से सरस सागर के नाम से तीन भागों में प्रकाशित कर दिया। गुरुदेव का इतना सम्मान, अपने पदों को सबको जमुना जी में डाल दिया। अब आप विचार करिए कहाँ इसके उल्टा होता देखते रहो। लेकिन कैसी दीनता, कैसी निरभिमानिता थी कि अपने पदों को तो जमुना जी में डाल दिया और गुरुदेव के पदों को बड़े अच्छे ढंग से प्रकाशित किया। प्रकाशन के पूर्व एक दिन Rasik Madhuri Sharan Ji, जुगल माधुरी शरण जी, ये और सनम साहब आदि सरस माधुरी जी के प्रमुख शिष्यों ने प्रकाशन के संबंध में विचार किया। एक मत यह था कि सरस माधुरी शरण जी के श्रृंगार रस के सभी पदों का प्रकाशन न किया जाए, क्योंकि सब लोग संबंधित पदों को भी प्रकाशित करने के पक्ष में नहीं थे। उसी दिन रात्रि में सरस माधुरी शरण जी ने जुगल माधुरी शरण जी को स्वप्न में अपने सभी पदों को प्रकाशित करने का आदेश किया। दूसरे दिन जुगल माधुरी शरण जी ने Rasik Madhuri Sharan Ji से आकर के कहा, महाराज जी, गुरुदेव का कल मुझे आदेश हुआ है, आप जैसे उनके पदों का प्रकाशन करना चाहते हैं वैसे ही करें। स्वामी Rasik Madhuri Sharan Ji एक शक्तिशाली सिद्ध महापुरुष थे भक्तों। वे अपनी सिद्धाई कभी प्रकट नहीं होने देते थे।
पर शिष्य सेवकों के प्रति उनका वात्सल्य और प्राणी मात्र के प्रति दया भाव भी भरपूर था। वो कभी कभी उन्हें अपनी सिद्धाई का प्रयोग उनके हित में करने को विवश कर देता था, उनका दया भाव जो था। एक बार उनके एक शिष्य जो अलवर में सरकारी नौकर थे, वे आए और उनके दर्शन करने के लिए आए थे। तो उन्होंने उनसे पूछा, तुम डहरा हो आए हो क्या? तो बोले, नहीं। तो बोले कि, रसिक माधुरी जी बोले कि तो डहरा तुरंत हो आओ, अभी निकट हो हो आओगे तो अच्छा रहेगा, फिर न जाने कब वहाँ कहाँ को ट्रांसफ़र हो जाए। वे अलवर लौट करके तुरंत वहाँ से बस से डहरा गए। रास्ते में तेज ज्वर हो आया। बस ने विजय मंदिर के पास छोड़ दिया। वहाँ से डहरा दो मील था। पैदल जाना था, पर बुखार के मारे पैर लड़खड़ा रहे थे। तो भी वे चल पड़े। दो ही कदम जाकर किसी से पूछा, डहरा कितनी दूर है? उसने कहा, आप डहरा में ही तो खड़े हैं। तो उनके आश्चर्य का छोड़ नहीं रहा। चकित रह गए कि मैं तो दो मील दूर था और कुल दो कदम चला हूँ और मैं डहरा में कैसे पहुँच गया दो कदम चलने पर। गुरुदेव की करुणा का स्मरण करके उनका हृदय भर आया। उन्होंने डहरा में चरणदास जी महाराज की छतरी के दर्शन किए। दर्शन करके जब अलवर लौटे तो पूर्ण स्वस्थ थे। अलवर में उन्हें जयपुर के लिए अपने ट्रांसफ़र का ऑर्डर रखा मिला। एक बार डहरा में आचार्य प्रभु श्री चरणदास जी महाराज के जन्मोत्सव के समय Rasik Madhuri Sharan Ji के शिष्य श्री कल्याण सिंह जी का राजगढ़ में जो रह रहे थे, Rasik Madhuri Sharan Ji ने उनसे उत्सव में डहरा आने को कहा था। तो वो बोले कि मैं डहरा का रास्ता तो जानता नहीं। इस पर रसिक Rasik Madhuri जी ने कहा, तुम अलवर आ जाना, वहाँ डहरा जाने वाले भार्गव लोगों के साथ हो लेना। वे समय पर अलवर पहुँच गए, पर डहरा जाने वाले लोग सब जा चुके थे। वे देर तक सोचते रहे, अब क्या करें। इतने में उन्हें भूख लगाई। एक दुकान से खाने की कुछ सामग्री ली और दोनों हाथों में उसे ले करके आँख मूंद करके ठाकुर जी का भोग लगाने लगे। आँख खोली तो देखा कि Rasik Madhuri Sharan Ji सामने ही तांगे में बैठे हुए कह रहे हैं, अरे अभी तुम यहीं हो, आ जाओ जल्दी, देर आ जाओ, देर हो रही है। वे उनके साथ तांगे में बैठ करके डहरा चले गए। वहाँ लोगों ने पूछा, तुम किसके साथ आए? उन्होंने कहा, गुरु जी के साथ।
तो लोग चकित हो गए। लोगों ने कहा, गुरुजी के साथ? वे तो यहाँ कल ही आ गए थे। गुरुजी तो कल ही आ गए थे, आज कहाँ तुम उनके साथ आए हो? तो तब से अपने कमरे से कहीं गए भी नहीं गुरुजी। गुरुजी अर्थात Rasik Madhuri Sharan Ji तो कल आ गए थे और अपने कमरे से बाहर वो निकले ही नहीं तब से। तो जब कमरे से बाहर नहीं निकले तो तुमको कहाँ अलवर में मिल गए? तो उन्होंने कहा, नहीं, वे अभी हमारे साथ आए हैं। ये सुन करके सब चकित हो गए कि अरे, गुरुदेव Rasik Madhuri Sharan Ji तो यहाँ थे, कैसे इनको मिल गए वहाँ? ऐसी लीलाएँ भक्तों जो सिद्ध संत पुरुष होते हैं, भगवान की इच्छा से उनकी अच्छी लीलाएँ हो जाती हैं। लोगों की बुद्धि में बात समझ में नहीं आती कि कैसे हो जाता है। ऐसे अद्भुत संत थे, भक्त थे और सिद्ध पुरुष थे Rasik Madhuri Sharan Ji. भक्तों, इसी प्रकार से एक बार रसिक माधुरी जी और जुगल माधुरी जी को अपने गुरु भाई दामोदर लाल जी पटवारी के यहाँ राम निवास बाग के अंतर्गत गोविंद जी के बगीचा में सुखदेव जी के जन्मोत्सव में जाना था। जुगल माधुरी जी अपनी बग्घी लेकर के आ गए। रसिक माधुरी जी को सेवा पूजा में व्यस्त रहने के कारण सरस कुंज से निकलने में कुछ विलंब हो गया। तो उनके निकलते ही उत्सव में जाने की छटपटी में जुगल माधुरी शरण जी ने नीचे खड़े कोचवान से जो घोड़े का साज सामान ठीक करने लग गया था, कहा कि चल रे भाई। वो घोड़े को छोड़ करके बग्घी पर बैठे। इतने में उन्होंने एक महाराज एक चांटा मारते हुए कहा, अरे जल्दी कर, न जानना, न जानता नहीं, कुछ देर हो गई, इतना समझ में नहीं तेरे आती। ये देखकर Rasik Madhuri Sharan Ji ने कहा, अरे मुझे अभी देर है, आप चलें। जुगल माधुरी शरण जी चले गए। वहाँ जाकर उन्होंने देखा कि Rasik Madhuri Sharan Ji उनसे पहले ही वहाँ पहुँच गए। तो वे शर्मिंदा हुए और चकित हुए कि बताओ, मैं तो इतनी जल्दी कर रहा था और यहाँ महाराज जी पहले से पहुँचे हुए हैं। ऐसी विचित्र लीलाएँ होती थी भक्तों। एक बार तो ऐसी घटना घटी कि रसिक माधुरी जी को अपनी सिद्धाई का प्रयोग सबके सामने करने को विवश होना पड़ा था। घटना इस प्रकार की थी भक्तों कि जयपुर में शंकर जी गुजर की गली में रहती थी एक माता, एक महिला। उसके बारे में लोगों की धारणा थी कि वो टोना करके बच्चों का कलेजा निकाल देती है।
भक्तों, ऐसी घटनाएं ज्यादातर तो झूठ होती हैं, लोग प्रचार कर करके उसको सही बनाना चाहते हैं। बच्चों के कलेजे में गड्ढा पड़ जाता है, ऐसा लोग बोलते थे, और उसका मांस खींचने लगता है और वो मर जाते हैं। ऐसा ऐसा प्रचार था भक्तों। लोग उसे कई बच्चों के इस प्रकार मर जाने के लिए जिम्मेदार भी मानते थे। अरे बहुत से लोग तो उसको डाइन मानते थे। एक बार एक और बच्चा उसके टोने का शिकार बना। वो मरणासन्न पड़ा, अंतिम सांसें खींच रहा था। उसकी माँ रो पीट रही थी, हाय डाइन मेरे बच्चे को खा गई, ये चीत्कार कर रही थी। लोग डाइन को घसीट कर मार रहे थे। महाराज, वो लोग उसको डाइन बता करके घसीट घसीट के मार रहे थे उस महिला को। वो उसे जान से मार देना चाहते थे। दैव योग से उसी समय Rasik Madhuri Sharan Ji भगवान का दर्शन करने के लिए, गोविंद जी का दर्शन करने के लिए <clears throat> गए थे और दर्शन करके गोविंद जी का प्रसाद हाथ में लिए घर लौट रहे थे। तो उन्हें देखते ही वो डाइन जो कही जाती थी वो अपनी रक्षा के लिए उनके चरणों में लौट गई। तो महाराज वो बड़े धर्म संकट में पड़ गए। अब क्षण भर को उन्होंने आंख मीच करके, अपनी आंख बंद करके श्री चरणदास जी महाराज का ध्यान किया। फिर प्रसाद का एक कणिका बच्चे के मुख में देकर डाइन को दिया। लोगों से कहा, आप लोग इस औरत को छोड़ दें, अब इसका डाइन पना खत्म हो चुका है। प्रसाद का कणिका मुख में पड़ते ही बच्चे की हालत सुधरने लगी, वो पूर्ण स्वस्थ हो गया। उस औरत का भी टोनापना जो था सब खत्म हो गया। लोगों ने देखा वो तो अब बिल्कुल बहुत ही अच्छी हो गई थी महिला, भक्त तो हो गई थी। जो उसके विषय में लोगों की धारणा थी वो भी खत्म हो गई। अब सब झगड़ा, सब समस्या और सारा जो वहां लोगों ने दुष्प्रचार किया था वो सब खत्म कर दिया। बच्चा भी बचा दिया महाराज जी ने, और उस औरत जो महिला थी उसका तामसी गुण भी खत्म कर दिया। ऐसी कृपा कर दी महाराज जी ने। एक बार जब Rasik Madhuri Sharan Ji की शिष्या राधाबाई जी अजमेर में थी, तो उनका नौकर किसी प्रेतात्मा के चक्कर में आकर बेहोश हो गया। तो उन्होंने उसकी छाती पर श्री चरणदास जी महाराज का गंध भक्ति सागर रख दिया। तो प्रेतात्मा चीख पड़ा, महाराज जी आ गए।
और मुझे उनसे दीक्षा दिलवा दो। उसी समय न जाने कहाँ से Rasik Madhuri Sharan Ji तांगे पर आते दिखे। उन्होंने उसे दीक्षा दी, प्रेतात्मा का उद्धार हो गया और नौकर स्वस्थ हो गया। उनकी शिष्या श्री उत्तम चंद्र जी माहेश्वरी की पुत्री कमलाबाई को भी एक बार प्रेतात्मा सताना चाहा। उस समय रसिक माधुरी जी को उसने अपने सिरहाने बैठे उसके सिर पर हाथ फेरते देखा तो उसका भय खत्म हो गया। भक्तों जो सिद्ध महापुरुष होते हैं, संत भक्त होते हैं जो, उनके सामने प्रेत टिकते नहीं, प्रेत भाग जाते हैं। उसके लिए कोई झाड़ फूंक भी नहीं करना पड़ता, बस भक्तों की चरण रज, भक्तों का सामीप्य, भक्तों का कर स्पर्श, उसी से बाधाएं दूर हो जाती हैं। भक्तों, ऐसी बहुत सी लीलाएं उनके जीवन में हुई थी। एक बार डहरा में आचार्य प्रभु श्री चरणदास जी महाराज का उत्सव था, कीर्तन हो रहा था। श्री कुंज बिहारी श्री सुखदेव श्याम चरणदास जय श्री गुरुदेव। कीर्तन ऐसा जमा कि रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। कीर्तनकारियों का भावावेश प्रतिक्षण बढ़ता जा रहा था और कीर्तन करते करते कोई नृत्य कर रहा था, कोई अश्रु विसर्जन कर रहा था, कोई हुंकार कर रहा था। रज्जन जी कीर्तन करते करते यथावत मूर्छित हो भूमि पर गिर पड़े। लोगों ने देखा कि उनकी नाड़ी भी छूट गई। उनकी बहन शांति देवी, काशी प्रसाद जी की पत्नी और राधे जी भाग कर Rasik Madhuri Sharan Ji के पास गए और घबराहट के स्वर में बोले, रज्जन कीर्तन में मूर्छित हो गया है, उसकी नाड़ी छूट चुकी है, जल्दी चलिए। सुनते ही Rasik Madhuri Sharan Ji का शिष्य के प्रति वात्सल्य उमड़ पड़ा। उन्होंने अपना चरण आगे बढ़ा दिया और कहा, लो चरणामृत ले जाओ। ये भक्तों, ये अभिमान और दंभ नहीं था, ये कृपा प्रकट हो गई थी संत की। संत की कृपा प्रकट हो गई जो बोले चरणामृत ले जाओ। अपने चरण का चरणामृत वैसे वो देने वाले थोड़े थे, लेकिन वात्सल्य प्रकट हो गया शिष्य के लिए, इसलिए ऐसा उन्होंने कह दिया अपना चरण आगे बढ़ाकर कि लो चरणामृत ले जाओ, उसे पिला दो, जल्दी करो। और महाराज चरणामृत ले जाकर पिलाते ही रज्जन जी की चेतना जागृत हो गई, जो लग रहा था कि मर गए। उन्हें पकड़ करके लोग ले आए और Rasik Madhuri Sharan Ji स्नेह से उनके सिर पर हाथ फेर करके आशीर्वाद दे करके अभय प्रदान किए।
ये सच्चे संत भक्त के अंदर ये स्वाभाविक शक्ति प्रभु की कृपा से होती है। ऐसे महान संत थे श्री स्वामी Rasik Madhuri Sharan Ji. अभी इनके चरित्र में आगे आपको फिर सुनाऊंगा। आज यहीं पर विराम दे रहा हूँ। उनके चरणों में बारंबार प्रणाम। श्री राधे राधे, जय श्री राधे।